So, hello and welcome back to another video My name is Jimmy और आप देख रहे हैं Toxic Marvel YouTube चैनल और आज कि इस वीडियो में हम बात करने जा रहे है Novi Home के Extended Cut के बारे में मतलब कि Sony Spider में Novi Home को वापस से Re-Release करेगा वो भी उसके कुछ एक्स्टा पार्ट जोड़ कर तेकिन अब Extended Cut में उन्होंने ये सीन वापस से एड़ कर दिया मतलब कियों वैसे ये नहीं था तो भी पिच्चर अच्छी थी और इसमें दूसरा सीन एट किया गया है Tommy McGuire और Andrew Garfield की बातो वाला मतलब कि हमने ब्रीज में जब इन्हें बाते करते हुए देखा था नोवे हम के नॉर्मल वाले वर्जन में तो इस वाले वर्जन में उनकी थोड़ी और बाते एड़ की गई है मतलब थोड़ी और conversation एड़ की गई है जिसमें वो काफी सारे बाते करते हैं अपने regular life के बारे में और वो Tommy McGuire वाले के वेब के बारे में और भी काफी सारे चोटे-चोटे से सीन से जैसे कि एक वो college वाला जिसमें हमें एड़ की पुरानी वाली girlfriend का interview दिखाए जाता है मतलब कि वो सब का interview लेती है लेकिन इन सब चोटे-चोटे सीन को छोड़ो जो इसमें एड़ किया गया है न वो है post credit scene मतलब कि इसमें वो Venom वाला post credit scene तो है लेकिन जिस जगे हमें Multiverse of the Madness का teaser बताया था उस जगे इसमें एक और post credit scene एट किया गया है जो कि या देखा जाये तो काफी अच्छा है क्योंकि उस वाले post credit में हमें बताई जाती है कुछ pictures पूरे group की जो photo ली गई थी Mysterio के टाइम पर लेकिन में बाद तो यह है कि डॉक्टर स्टेंज के spell के कारण Peter Run photo से भी गायब हो जाता है मतलब कि Peter स्रिफ लोगों की यादों में से नहीं बलकि उस हर चीज़ से गायब हो गया है जिससे वो याद आ सकता था काफी लोगों को बाद में मतलब जिससे वो पहचा ना जा सकता था और याद इससे तो काफी सारे छोटे छोटे सीन है जो नोटिस भी नहीं होंगे लेकिन बाद आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना चेनल को सब्सक्राइब करना आब मिलते अगली वीडियो में